कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को देव उठनी एकादशी के रूप में मनाया जाता है। इस पर्व को देश भर में देवोत्थान एकादशी, हरि प्रबोधनी एकादशी सहित अन्य नामों से भी जाना जाता है। वहीं महादेव की नगरी काशी में आज देव उठनी एकादशी के अवसर पर स्नान दान की मान्यता रही है, जिसका निर्वहन करते हुए श्रद्धालु भोर से ही गंगा में पवित्र स्नान कर रहे हैं। इसके साथ ही आज ही के दिन भगवान शालिग्राम और माता तुलसी का विवाह भी कराया जाता है। ऐसे में विवाह मंडप का सजाने के लिए बाजार में ऊख खरीदने के लिए खरीदारों की भारी भीड़ देखने को मिल रही है। इसके साथ ही तुलसी का पौधा खरीदने के लिए बाजार में खासी भीड़ नजर आ रही है। महिलाएं गंगा स्नान व पूजन करते हुए दिख रही हैं। वाराणसी के विश्व प्रसिद्ध दशाश्वमेध घाट, राजेंद्र प्रसाद घाट, अस्सी घाट सहित विभिन्न घाटों पर श्रद्धालुओं की भारी भीड़ है। गंगा में पवित्र स्नान के बाद श्रद्धालु आचमन कर ब्राह्मणों व भिक्षुकों में चावल दाल सहित अन्य चीजों का दान कर रहे हैं। शास्त्रों में वर्णित एवं मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री हरि विष्णु आषाढ़ महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी वाले दिन क्षीर सागर में निद्रा के लिए जाते हैं, जहां वह चार मास विश्राम करते हैं। इस चार महीनों में हिंदू धर्म के अनुसार मांगलिक कार्य वर्जित रहते हैं। इसके पश्चात कार्तिक महीने में शुक्ल पक्ष की एकादशी वाले दिन भगवान श्री हरि विष्णु अपनी निद्रा से जागते हैं। मंदिरों में भगवान विष्णु की विशेष पूजा की जाती है और वहीं शंख ध्वनि द्वारा उन्हें जगाया जाता है। इसके साथ ही शालिग्राम एवं माता तुलसी की पूजा की जाती है, उनका विवाह कराया जाता है।
ये प्रबोधिनी एकादशी है। कार्तिक के मास में, कार्तिक के महीना वैसे भी पुनीत होता है। एक महीना कार्तिक स्नान करते हैं लोग, उसी के दरमियान ये प्रबोधिनी एकादशी पड़ती है। भगवान विष्णु का आज शयन रहा, आज शयन से उठेंगे, शादी होगी उनकी। एक, एक पर्व है शादी करने का जो मनाया जाता है, तुलसी के साथ शादी का एक पर्व होता है, इसको मनाते हैं। और आज से जो है शुभ कर्म जो है आज से शुरू हो जाए, विवाह, शादी, जनेऊ, ये सब आज से शुभ काम शुरू हो जाएगा।
गन्ना वगैरह की भी खरीदारी हो रही है।
ये हाँ, ये गन्ना इसलिए खरीदते हैं कि ये गन्ने का खेत में किसान जो हैं आज के दिन ही इस गन्ने का पूजन करके गन्ना काटे की कटाई शुरू करते हैं और आज से इनकी पेराई शुरू होती है, इसलिए गन्ना को शुभ मानते हैं। आज के दिन ही इस गन्ने को मुंह में लगाते हैं तो आज से जो है गन्ना एक साल तक गन्ना नहीं, जब गन्ने का सीजन खत्म हो जाता है, जब गन्ना बो दिया जाता है तो वहाँ सब खत्म हो जाता है। अब आज के दिन गन्ना तैयार हो गया है तो उसकी पूजन करके आज उसको करके आज से ही नया गुड़ गन्ना खाना शुरू करेंगे।